और सबसे पहले बात करेंगे बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि की, जिसने किसानों को रुला कर रख दिया है। किसानों की फसलें नष्ट हो गई हैं, धरती पुत्रों के माथे पर चिंता की लकीरें साफ नजर आ रही है। किसानों को सरकार से मुआवजे की आस है और उन्हें उम्मीद है कि सरकार संकट की इस घड़ी में उनका दर्द सुनेगी और उनकी मदद करेगी। तो पूरे प्रदेश भर में बेमौसम की बारिश और ओलों ने 26 जिलों में फसल बर्बाद कर दी है। इन जिलों के 3102 गांवों में फसलों को 50 फीसदी से भी ज्यादा नुकसान पहुंचा है। और सबसे ज्यादा अगर नुकसान की बात की जाए तो इनमें जो फसलें आती हैं वो जीरा, इसबगोल, गेहूं, चना, सरसों, जौ, लहसुन, धनिया और संतरा की खेती को हुआ है। कलेक्टर्स की रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज्यादा खराबा कोटा और भरतपुर संभाग में हुआ है। अलवर, झुंझुनूं, बूंदी, राजसमंद, बाड़मेर, भरतपुर, कोटा, बारां, झालावाड़ जिलों में सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा है। जबकि गंगानगर की बात की जाए, हनुमानगढ़ की बात की जाए और राजधानी जयपुर की बात की जाए तो यहां पर खराबा कुछ कम हुआ है। लेकिन अगर पूरे प्रदेश भर की बात की जाए तो हर जिले में किसान के चेहरे पर चिंता की जो लकीरें हैं वो साफ नजर आ रही है। राज्य भर में हो रही बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि को लेकर मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के निर्देश पर मुख्य सचिव सी एस राजा ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी जिलों के कलेक्टर्स और संभागीय आयुक्तों से फसलों के खराबे को लेकर फीडबैक लिया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में बारी-बारी से मुख्य सचिव ने फसलों के खराबे को लेकर फीडबैक लिया और 18 मार्च तक गिरदावरी रिपोर्ट बनाकर सरकार को भेजने के निर्देश दिए हैं। इस दौरान सबसे ज्यादा जो जिले आते हैं उनमें कलेक्टर्स ने गिरदावरी का समय 18 मार्च से आगे बढ़ाने की मांग की है। कॉन्फ्रेंस में मुख्य सचिव ने कहा कि मौसम के मार से हुई मौतों के बाद पीड़ितों के परिजनों को जल्द से जल्द मुआवजा देने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही 50 फीसदी से ज्यादा फसल खराबे वाले गांवों को अभावग्रस्त घोषित करने के भी निर्देश दे दिए गए हैं। तो राजधानी जयपुर सहित प्रदेश भर में बारिश और ओलावृष्टि से फसलें चौपट हो गई हैं। राज्य के कृषि मंत्री प्रभुलाल सैनी ने फसलों के नुकसान का आंकलन करने के लिए अधिकारियों के साथ जयपुर के नेवटा सहित कई इलाकों का दौरा किया। कृषि मंत्री ने फसल खराबे का जायजा लिया और इस दौरान कृषि मंत्री ने First India के संवाददाता लवली वधवा से भी खास बातचीत की।
बेमौसम बारिश से किसानों के हाल बेहाल है। लगातार जो है फसलों के खराब होने की सूचनाएँ जो है वो पहुँच रही है। उसके बाद मंत्री प्रभुलाल सैनी जो है कृषि मंत्री वो दौरे पर निकले हुए हैं। इस वक्त Jaipur के आसपास के जो गाँव है वहाँ का दौरा कर रहे हैं। न्योता की तस्वीर हम आपको दिखाते हैं जहाँ प्रभुलाल सैनी खुद पहुँचे हुए हैं। कृषि विभाग के जो आला अधिकारी वो साथ में पहुँचे हुए हैं, स्थानीय अधिकारी पहुँचे हुए हैं, किसानों से बातचीत कर रहे हैं। किस तरह का नुकसान हुआ प्रभुलाल जी दौरे के दौरान, क्या कुछ देखने को मिल रहा है?
निश्चित रूप से बेमौसम जो बारिश पिछले 12, 13 और 14 तारीख जो हुई है, वास्तव में कटी हुई फसलों में काफ़ी नुकसान हुआ है। और जो गेहूँ की फसल खड़ी थी उनमें भी हवा चलने से वो लॉजिंग हो गई, यानी गिर गई। तो <clears throat> अभी जो किसानों से बात हो रही है, मौका देख रहे हैं हम लोग, कई दर्जन गाँव में जाने का मौका मिला है। निश्चित रूप से बेमौसम बारिश से नुकसान हुआ है और उसी का आकलन करने के लिए अभी हमारे साथ सारे अधिकारी मौजूद है, कृषि अधिकारी है, एसडीएम साहब, सारे लोग हैं, राजस्व अधिकारी और कृषि अधिकारी मिलकर हम लोग मौका निरीक्षण कर रहे हैं। सरकार ने इसको गंभीरता से लिया है और हम लोग ये प्रयास करते हैं कि पूरे Rajasthan में और क्षेत्रों का दौरा हम लोग करेंगे और वहाँ पर की जो भौगोलिक स्थिति और भौतिक स्थिति जो है उसका आकलन करने के बाद ही कुछ कहा जा सकता है कि Rajasthan प्रदेश में कुल कितना खराब हुआ।
अब सरकार की ओर देख रहा है किसान, क्योंकि पूरी तरह से भगवान निराश हो चुका है, फसल खराब हो चुकी है, किसानों को किस तरह की सहायता पहुँचाने का काम करेगी राज्य सरकार?
देखिए, अभी जिस प्रकार का आकलन हमें प्राप्त हो रहा है, देख रहे हैं हम लोग, जहाँ 50 प्रतिशत से अधिक फसलें जो कटाई के कारण से या किसी भी कारण से लॉजिंग होने से खराब हुई है, ऐसी फसलों के किसानों को हम लोग राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन योजना में यानी स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट के तहत उनको 50 प्रतिशत से खराब होने पर उनको इसकी राहत दी जाएगी और उसके नॉर्म्स बने हुए हैं कि लगभग साढ़े चार हज़ार रुपये पर हेक्टर के हिसाब से असिंचित क्षेत्र में और ग्यारह हज़ार दो सौ के लगभग जो पैसा मिलता है वो सिंचित क्षेत्र के किसानों को मुआवजे के रूप में मिलता है, यानी आदान अनुदान के रूप में हम लोग इनको उपलब्ध कराते हैं। जहाँ पर मौसम आधारित फसल बीमा है या हमारे मॉडिफाइड फसल बीमा है, वहाँ के किसानों को यदि बेमौसम बारिश पाँच एम एम से लेके बीस एम एम, बीस एम एम से लेके पच्चीस एम एम तक हुई है, ऐसे क्षेत्रों का भी आकलन हम लोग करा रहे हैं। मौसम विभाग से आंकड़े हम ले रहे हैं और मौसम संदर्भ केंद्र जो हमारे प्रत्येक गिरदावर सर्किल पर लगे हुए हैं उनके आंकड़े हम लोग संकलित कर रहे हैं। यदि उसी नॉर्म्स के आधार पर भी बारिश हुई तो मौसम आधारित फसल बीमा को डिजास्टर मैनेजमेंट के अतिरिक्त जो बीमा कंपनी के द्वारा सहायता दी जाती है वो सरकार उनको देगी।
तो कहीं ना कहीं सरकार ये बताती हुई नजर आ रही है कि सरकार गंभीर है किसानों के मुद्दे को लेकर के। Rajasthan के जो कृषि मंत्री हैं वो दौरे पर निकले हुए हैं। पूरे प्रदेश भर की तस्वीर की अगर हम बात करें तो जो किसानों से मिलने के लिए अधिकारी, कृषि विभाग के अधिकारी हों चाहे दूसरे अन्य अधिकारी हो, वो लगातार पहुंच रहे हैं, मॉनिटरिंग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने भी चिंता जताई है, लेकिन अब जो अन्नदाता है उससे भगवान रूठ चुका है, लेकिन अब सरकार की ओर ये अन्नदाता देख रहा है और आस लगाए बैठा है कि सरकार जो है किसी प्रकार की राहत देगी। सरकार ने जो है आश्वस्त किया है, कहीं कहीं ना कहीं कहते हुए नजर आए कृषि मंत्री प्रभुलाल सैनी कि जो सरकार है वो किसानों को लेकर के गंभीर है और कहीं ना कहीं मदद करने की बात जो है वो सरकार कहती हुई नजर आ रही है। कैमरा पर्सन रमेश पवार के साथ लवली वधवा, नेवता, Jaipur.
तो राज्य भर में बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि हो रही है और विपक्ष को मौका नहीं छोड़ना चाहिए। ऐसे में पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सरकार पर जमकर निशाना साधा है। गहलोत ने अपने ट्वीट में ओलावृष्टि और बारिश से तबाह हुई फसलों को लेकर सरकार की कार्यप्रणाली पर ही सवाल खड़े कर दिए। उन्होंने सरकार से किसानों को जल्द से जल्द मुआवजा देने की भी मांग उठाई है।